हेलो एवरीवन, मैं dr pragti gupta और आज इस वीडियो में हम कुछ ऐसे सवालों के जवाब लेकर आए हैं जो डायरेक्टली हमारे ऑडियंस ने हमें कमेंट कर कर भेजे थे। लास्ट हमने एक क्वेश्चन आंसर की वीडियो जो बनाई थी अपने paralysis पेशेंट्स के लिए, वो मोस्टली जनरलाइज क्वेश्चंस थे जो पेशेंट्स मुझसे आकर क्लिनिक पे पूछते हैं, ओवर द कॉल पूछते हैं। बट ये कुछ ऐसे सवाल हैं जो पेशेंट्स ने हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके भेजे हैं, तो उन्हीं की लैंग्वेज में वो क्या पूछना चाह रहे हैं उन्हीं के जवाब हम लेकर आए हैं आज आपके लिए। तो हम स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट जो क्वेश्चन है वो है उमेश जी का। वो पूछना चाह रहे हैं, क्या लकवा मरीज कोल्ड ड्रिंक पी सकता है? मेरे पापा बहुत जिद करते हैं। तो उमेश जी, इसका जवाब है कि लकवा जो बीमारी है बेसिकली इसके पीछे कारण क्या देखने को मिलता है, आपका बढ़ता हुआ ब्लड प्रेशर, आपके बढ़ते हुए शुगर लेवल या बढ़ता हुआ कोलेस्ट्रॉल। ये मेजर कारण है जिसकी वजह से आपको लकवा हो जाता है, paralysis हो जाता है। अब ब्रेन के अंदर या तो क्लॉट फॉर्मेशन होता है या नस फट जाती है, जिसे हम हेमरेज भी बोलते हैं। तो दोनों ही कंडीशंस में अगर हम बात करें वैसे भी कोल्ड ड्रिंक्स की, तो कोल्ड ड्रिंक्स को हम बहुत हेल्दी ड्रिंक तो वैसे भी नहीं मानते हैं, क्योंकि इसके अंदर ग्लूकोज, फ्रक्टोज, कैफीन भरपूर मात्रा के अंदर प्रेजेंट होती है। तो इसकी वजह से क्या हमारी बॉडी में साइड इफेक्ट्स देखने को मिलते हैं। जो लोग डेली बेसिस पे कोल्ड ड्रिंक पी रहे हैं या फ्रीक्वेंट इस्तेमाल कर रहे हैं कोल्ड ड्रिंक का, या हैबिट ही है, कुछ लोग खाना के साथ कोल्ड ड्रिंक पीना ही है उन्हें, ऐसी हैबिट होती है, तो वहाँ क्या देखने को मिलता है, उनके पोटेशियम वैल्यूज फॉल कर जाती है। जब आपका पोटेशियम फॉल करता है, आपके मसल्स में प्रॉपर एक फ्लेक्सिबिलिटी होना चाहिए, एक टोन होना चाहिए, वो नहीं रहती। आपको बहुत ऐसे थकावट सी महसूस होगी। प्लस कोल्ड ड्रिंक्स और क्या करते हैं, क्योंकि शुगर कंटेंट डायरेक्ट जाता है, आर्टिफिशियल शुगर्स हैं, तो आपकी जो ब्लड शुगर वैल्यूज़ हैं उनको एकदम से बढ़ा देते हैं और आपके वज़न को भी बढ़ाते हैं। प्लस आपका जो पेट है वो भी ठीक नहीं रहता, क्योंकि पेशेंट्स बीच-बीच में खाने के साथ भी पी रहे होते हैं या फिर वैसे भी इनटेक कर रहे होते हैं। तो हमारे पास ऑप्शन है इसको स्विच करने की। बेटर ऑप्शन है कि इसकी जगह, अनहेल्दी ड्रिंक की जगह हम हेल्दी ड्रिंक से रिप्लेस करें। अब गर्मियाँ आ रही हैं, कुछ ना कुछ हमें पीने के लिए चाहिए होता है, क्योंकि बहुत समर्स हैं, गर्मी है, तो हम क्या कर सकते हैं, हम छाछ का इस्तेमाल कर सकते हैं, घर पे बनाई हुई छाछ। आप सत्तू का इस्तेमाल कर सकते हो, क्योंकि सत्तू गर्मियों में बहुत अच्छी प्रॉपर्टीज़ रखता है, प्लस आपकी बॉडी को स्ट्रेंथ देने में भी हेल्प करेगा। साथ के साथ हम नारियल पानी का इस्तेमाल कर सकते हैं, या आप नींबू पानी का यूज़ कर सकते हो, पुदीना और साथ में थोड़ा सा जीरा मिक्स करके इस तरीके से भी ले सकते हो। ये सारी की सारी आपकी डाइजेशन को अच्छा रखेगी, प्लस आपको जो बार बार प्यास महसूस हो रही है, जो लगता है कोल्ड ड्रिंक पी लूँ, वो भी सेटल हो जाएगा और प्लस आपके लिए हेल्दी रहेगा। तो हम आज से ही अपने पेशेंट्स के लिए ये ऐड ऑन कर सकते हैं। नेक्स्ट जो सवाल है वो है जयललिता जी का। मैम मेरी आवाज़ नहीं निकल रही है, आवाज़ गले से बाहर ना निकलने से परेशानी होती है, ऐसे में क्या कर सकते हैं?
तो जब भी किसी को ब्रेन stroke होता है जयललिता जी, तो मोस्टली हमारे ब्रेन के अंदर या तो कोई खून का थक्का बना है या हेमरेज हुआ है, नस फटी है। अब डिपेंड करता है कि आपके ब्रेन में नुकसान कितना हुआ है, कौन सा एरिया इफेक्टेड है। जैसे कि हमारा ब्रोकास मोटर स्पीच एरिया होता है ब्रेन के अंदर, जो आपकी स्पीच को कंट्रोल करता है। अगर मान लीजिए वहाँ पर कोई खून का थक्का जम गया या फिर नस फट गई या साथ में वहाँ पर भी कुछ डैमेज हो गया, तो वहाँ पर ये सारे सिम्टम्स आने स्टार्ट हो जाते हैं। अब डैमेज डिपेंड करता है कुछ हिस्सा हुआ है या पूरा वो एरिया ही हो गया है। अगर कुछ हिस्सा है वहाँ पर मेडिसिन की हेल्प से आपके ब्रेन को दोबारा रिजुविनेट किया जा सकता है, आपके ब्रेन को स्ट्रेंथन अप करने में मेडिसिन हेल्प करती है, कुछ ऐसी हर्ब्स होती है जो मदद करती है। तो आप साई संजीवनी में हमारी टीम से संपर्क कीजिए, हमसे बात कीजिए, हम आपको सोल्यूशन देंगे। अब जहाँ पर कम्प्लीटली वो एरिया डैमेज हो जाता है वहाँ पर चीज़ों को वापस लाना मुश्किल हो जाता है, बट अगर वहाँ पर सूजन बनी है कुछ समय के लिए तो उसको हम सॉल्व कर सकते हैं। तो आप हमारी टीम से खुलकर बात कीजिए, अपनी रिपोर्ट शेयर कीजिए, हम आपको सोल्यूशन ज़रूर देंगे। तीसरा सवाल पूजा शर्मा जी का है, मैम पंद्रह साल पुरानी सूजन है फेस पर, क्या ये कम हो सकती है? अब सबसे पहले पूजा जी हमें कारण ढूंढना होगा कि पंद्रह साल से ऐसा क्या क्रॉनिसिटी है जिसकी वजह से सूजन जा नहीं रही है, क्योंकि अगर आपके चेहरे पे सूजन बनी हुई है तो कई सारी दिक्कतें देखने को मिल सकती हैं। हो सकता है खून की कमी देखने को मिल रही हो बॉडी में, या आपका किडनी लिवर के फंक्शंस डीरेंज हो, या थायराइड का कोई तकलीफ हो। तो सबसे पहले आप अपने कुछ जांचें करवाइए, आप अपना एक liver function test, kidney function test, urine routine, एक अपना थायराइड प्रोफाइल ज़रूर करवाइए, एक अपना हीमोग्लोबिन करवाइए। ये सारी खून की जांचें करवा के आप हमारे टीम ऑफ डॉक्टर्स को इनकी रिपोर्ट्स भेजिए। कोई अगर आपका प्रीवियस पुराना इलाज चल रहा था लंबे समय से, कोई गठिया की परेशानी थी या लंबे समय तक हमने कोई स्टीरॉइड्स का इस्तेमाल किया किसी स्किन डिजीज़ को लेकर या और किसी परेशानी को लेकर, तो भी चेहरे पे सूजन आ जाती है। तो अगर आपकी बाकी बॉडी में सूजन नहीं है, सिर्फ चेहरे पे ही आ रही है, तो हमें रूल आउट करना ज़रूरी है, क्योंकि जब तक हम कारण नहीं ढूंढेंगे हम आपका सही इलाज नहीं कर पाएंगे। तो हमारी पूरी टीम आपके लिए है मदद करने के लिए, बट पहले आप ये सारी जांचें करवा के हमें ब्लड रिपोर्ट ज़रूर भेजिए। चौथा सवाल विमल जी का है, वो पूछना चाह रहे हैं मैम लकवे में फिजियोथेरेपी काम करती है या नहीं, कितने दिन में हाथ पैर में मूवमेंट होने लगती है? तो विमल जी, जब भी किसी को लकवा होता है इनिशियली रिहैबिलिटेशन प्रोसेस अगर हम शुरुआत में ही शुरू कर देते हैं, मतलब कि एक्सरसाइज कराना, पेशेंट को थोड़ा बहुत चलना फिरना उसका स्टार्ट करवाना, थोड़ी थोड़ी मोबिलिटी एक्सरसाइज मतलब उसके हर जॉइंट की मूवमेंट को करवाना, तो उससे हमें बेनिफिट मिलता ही है। क्योंकि जब इनिशियली आपको paralysis होता है, ब्रेन के अंदर जो नुकसान हुआ है उसकी वजह से हाथ पैर में मूवमेंट नहीं है, तो हमें फिजियोथेरेपी इतना हेल्प कर देती है कि आपके मांसपेशियों में अकड़न नहीं आती, जो पेन बन रहा होता है वो सॉल्व होना स्टार्ट हो जाता है। आपकी जो रिहेबिलिटेशन प्रोसेस जब हम स्टार्ट करते हैं, शुरुआत में एक्सरसाइजेज शुरू करते हैं, तो पेशेंट जल्दी रिकवरी की तरफ मूव कर जाता है। क्योंकि जो इनिशियल फेज है paralysis का, जब आपको शुरुआत में हुआ ही है, उस दौरान आपका ब्रेन खुद से न्यूरोप्लास्टिसिटी स्विच ऑन कर देता है, मतलब खुद से आपका ब्रेन कोशिश करता है रिकवरी की तरफ जाने का, चाहे हम कोई दवाई खाएं या ना खाएं। बट एक फेज ऐसा आता है जहाँ पर आपकी रिकवरी पॉज हो जाती है, रुक जाती है, तो वहाँ पर मेडिसिन का रोल इम्पॉर्टेंट होता है। ब्रेन से सिग्नल को दोबारा से स्टार्ट करने का, दोबारा रीवायरिंग प्रोसेस को इनिशिएट करने का, तो वो मदद हमारी मेडिसिन करती हैं, आयुर्वेदिक हर्ब्स करती हैं। बट इनिशियल फेज में जब आप कोई भी इलाज नहीं ले रहे तो कम से कम इस चीज़ का ध्यान रखिए कि अपना रिहेबिलिटेशन प्रोसेस ज़रूर शुरू करें, फिजियोथेरेपी एक्सरसाइजेज ज़रूर शुरू करें, ताकि आगे चलकर आपको ये जो मांसपेशियों में अकड़न आ जाती है या मांसपेशियां सूखने लगती हैं वो सब ना मिले। क्योंकि जब हम शुरुआत में ही एक्सरसाइजेज शुरू कर देते हैं, हमारी रिकवरी बहुत जल्दी आनी स्टार्ट हो जाती है। और ये जो प्रोसेस है ये आपको आगे भी कंटिन्यू करना है, ऐसा नहीं है कुछ दिन किया फिर छोड़ दिया, क्योंकि आप कॉन्टिन्यूसली अगर एक्सरसाइज करते रहेंगे आपके मसल्स हेल्दी रहेंगे और जब ब्रेन दोबारा सिग्नल भेजेगा तो आपके मसल्स उसको रिस्पॉन्ड कर पाएंगे। तो डेफिनेटली फिजियोथेरेपी का रोल है आपकी रिकवरी के अंदर। पांचवा सवाल इंदिरा जी का है, वो पूछना चाह रही हैं, मैम बोलने में दिक्कत होती है, साफ बोल नहीं पाते हैं, कुछ भी बोलने पर भावुक हो जाते हैं, क्या करा जाए? अब जब हम paralysis की बात करते हैं, ब्रेन stroke हुआ है, उसके अंदर ये जो बिहेवियर चेंजेस है ये नॉर्मल है, क्योंकि पेशेंट के अंदर ये जो चेंजेस आ रहे हैं कुछ समय के लिए बनते चले जाते हैं। इनिशियली पेशेंट कभी कभार बहुत इमोशनल हो जाता है, कुछ पेशेंट्स अग्रेसिव होते हैं, गुस्सा करने लगते हैं, चिड़चिड़े हो जाते हैं या कुछ बिल्कुल शांत डिप्रेसिव हो जाते हैं। तो ये जो ब्रेन में डैमेज हुआ है उसके कारण से है, तो आपको बिल्कुल भी घबराना नहीं है, आपको बस प्रैक्टिस करते रहना है। आपको अगर बोलने में परेशानी हो रही है, कुछ कुछ वर्ड्स आप बोल लेते हैं, रिपीटेशन से बोल देते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल कुछ पेशेंट्स को हम घर पे कुछ नाम बुलवाते हैं, राम बोलिए, ओम बोलिए, कुछ भी फॉर एग्जांपल जो वर्ड्स उनसे बुलवाते हैं तो वो रिपीट कर लेते हैं। बट जब उन्हें खुद से वर्ड फॉर्म करना है तो वहाँ पर उन्हें परेशानी होती है, वो खुद से वर्ड फॉर्मेशन नहीं कर पाते। तो इस कंडीशन के अंदर रिपीटेशन सबसे बेस्ट सोल्यूशन है। मतलब आप कुछ ना कुछ बुक रीडिंग कीजिए, कोई आरती गाते हैं, कोई गाना गाते हैं, कोई भजन गाते हैं, उसको बार बार रिसाइट कीजिए, जैसे बच्चे पोएम्स गाते हैं। तो अगर आप वो करेंगे, आपका ब्रेन दोबारा से चीज़ों को सीखने के लिए रेडी होगा और रिपीटेशन से आपकी जो कंडीशन है वो बेटर होती चले जाएगी। अब हम साथ में क्या कर सकते हैं, कोई भी बुक रीडिंग स्टार्ट कर सकते हैं, न्यूज़पेपर आप पढ़ लीजिए, आर्टिकल आप पढ़ लीजिए, उससे हेल्प क्या मिलेगी, जितनी आपकी वोकेबलरी एड ऑन होगी, मतलब नए नए शब्द आप जितने सीखेंगे, ब्रेन उन्हें प्रोसेस करना स्टार्ट करेगा और आपकी स्पीच बेटर होती चली जाती है। इवन आपको जो सोच कर बोलने में समय लगता है वो भी सॉल्व हो जाता है। हमने बहुत से पेशेंट्स को ये एडवाइस दिया था और उनमें रिकवरी भी आई है, तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर आपको लगता है फिर भी कुछ दिक्कत रह गई है तो आप हमारी टीम ऑफ डॉक्टर्स से खुलकर बात कीजिए। क्लिनिक आना चाहें क्लिनिक विजिट करके मुझसे मिल भी सकते हैं। पेशेंट्स के और भी कुछ कॉमन सवाल हैं। क्लिनिक में पेशेंट्स आजकल आ रहे हैं, गर्मियों के सीज़न है, तो वो पूछते हैं मैम क्या हम एसी में सो सकते हैं, कूलर में सो सकते हैं, पंखा चला सकते हैं या ठंडा पानी पी सकते हैं। तो जब भी हम paralysis की बात कर रहे हैं, अक्सर माइंड में मिथ होता है कि हम कुछ भी बहुत ज़्यादा ठंडा लेंगे तो हमारी बॉडी में अकड़न बढ़ता चला जाएगा, ये कंडीशन और ज़्यादा ख़राब हो जाएगी, हमें बिल्कुल भी ठंडा नहीं लेना। ठीक है, हम ये मानते हैं कि ठंडी चीज़ों से स्टिफनेस बढ़ती है, गट में भी इरिटेशन कॉज होती है, कई बार कब्ज भी बन जाता है, लेकिन जहाँ पर कुछ एरियाज में बहुत ज़्यादा गर्मी है वहाँ पे आप पेशेंट को बहुत गर्मी के अंदर रखेंगे, रूम टेम्परेचर भी मेंटेन करके नहीं देंगे तो उसको दोबारा से stroke भी हो सकता है, उसका बीपी शुगर फ्लक्चुएट कर सकता है, उसे घबराहट हो सकती है, वो अनकॉन्शियस भी हो सकता है। तो हमें पेशेंट को अच्छे से वेंटिलेटेड एनवायरनमेंट देना है, एक ऐसा टेम्परेचर देना है जहाँ पर उसे सांस लेने में कोई दिक्कत ना हो। तो हम क्या कर सकते हैं, गर्मियों में का जैसे सीजन है, आप एसी कूलर के बिल्कुल सामने पेशेंट को मत रखिए, बट इनडायरेक्ट हवा वहाँ पर रूम में आती रहे, या आप अगर एसी चला रहे हैं तो आप एकदम लो टेम्परेचर पे नहीं चलाएंगे, जैसे सोलह सत्रह हो गया, आप उसको ट्वेंटी सिक्स ट्वेंटी सेवन पे मेंटेन कीजिए, ठीक है। और साथ में आप क्या कर सकते हैं, फैन को बहुत ज़्यादा तेज़ ना रखते हुए टेम्परेचर कंट्रोल कर सकते हैं। वैसा ही अप्लाई होता है कूलर के साथ, पंखे के साथ, तो डायरेक्टली बिल्कुल पंखे के नीचे, कूलर के सामने, एसी के नीचे पेशेंट को नहीं रखना है, बट उसको एक वेंटिलेशन देना है, क्योंकि अगर हम बहुत गर्मी में उसको रखते हैं तो उसे स्किन एलर्जीज, वहाँ पर दाने बन जाना, घबराहट होना, पैल्पिटेशन बढ़ना, मतलब दिल की धड़कन का तेज़ हो जाना, उल्टी जैसा होना, दस्त हो जाना, ये सब होना स्टार्ट हो जाता है। तो हमें गर्मियों में इस चीज़ का भी ध्यान रखना है। साथ के साथ अगर बात रहती है हमारे ठंडा पानी पीने की, तो आप सीधा फ्रिज का पानी नहीं देंगे बिल्कुल भी पेशेंट को, क्योंकि गला खराब होने के चांसेस है, आपकी डाइजेशन हैम्पर हो जाती है, कब्ज हो जाता है।
और स्टिफनेस भी बढ़ जाती है। तो आप क्या करेंगे, मटका आप रख लीजिए, उसके अंदर पानी स्टोर कीजिए, डेली बेसिस पे उसको चेंज कीजिए और उसका पानी हम इस्तेमाल कर सकते हैं। वो पीने में भी सूदिंग होगा और उसकी जो प्रॉपर्टीज़ है वो बदल जाने से पेशेंट को कोई भी कॉम्प्लिकेशंस नहीं आएगी। तो मैं उम्मीद करती हूँ ये वीडियो के अंदर हमने लगभग आपके जो कुछ सवाल थे उनके जवाब दे दिए हैं। फिर भी आपको कुछ पूछना है तो आप कमेंट करके ज़रूर पूछ सकते हैं, ताकि हम ऐसे ही आपके हर एक प्रॉब्लम का सोल्यूशन आप तक लेकर आते रहें। जल्दी ही मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना खास ध्यान रखिए। Take care.